हेलो स्टूडेंट, chemistry की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है इलेवंथ की chemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाउली के अपवर्जन नियम को समझना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा आंसर है पाउली के अपवर्जन नियम के अनुसार किसी भी परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्या समान नहीं हो सकती। यदि तीन क्वांटम संख्या समान हो तो चौथी क्वांटम संख्या अवश्य ही भिन्न होगी। अब परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की व्याख्या करने के लिए जो संख्याएँ दी गई उनको कहा जाता है क्वांटम संख्या। क्वांटम संख्या चार प्रकार की होती है, मुख्य क्वांटम संख्या, द्विगंशी क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या और चक्रण क्वांटम संख्या। ये परमाणु की साइज बताती है, इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा बताती है और इलेक्ट्रॉनों की नाभिक से दूरी बताती है। ये कक्षकों की आकृति बताती है और इलेक्ट्रॉनों का कोणीय संवेग बताती है। ये इलेक्ट्रॉनों का चुंबकीय क्षेत्र में व्यवहार और कक्षकों का अभिविन्यास बताती है, जबकि ये इलेक्ट्रॉनों का अक्ष पे घूर्णन बताती है कि ये क्लॉकवाइज घूम रहे हैं या एंटी क्लॉकवाइज घूम रहे हैं। तो इस तरह से हमें इलेक्ट्रॉनों की जानकारी मिलती है। अब, अब पाउली कहता है कि चार क्वांटम संख्या होती तो किसी भी दो इलेक्ट्रॉनों की एक परमाणु के अंदर, एक परमाणु के अंदर किसी भी दो इलेक्ट्रॉन की तीन क्वांटम संख्या तक तो सेम हो सकती है, लेकिन चौथी क्वांटम संख्या अवश्य भिन्न हो सकती है। अब इसका अर्थ यह नहीं कि तीन हमेशा समान ही रहेगी, एक समान हो सकती है, तीन भिन्न हो सकती है, दो समान हो सकती है, दो भिन्न हो सकती है, है ना, तीन समान हो सकती है, एक भिन्न हो सकती है, चारों समान नहीं हो सकती। यही पाउली कहता है। या तो चारों भिन्न हो सकती है लेकिन चारों समान नहीं हो सकती। ठीक है, उदाहरण हम देखते हैं हीलियम वन एस टू, तो हीलियम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हमने वन एस के अंदर दो इलेक्ट्रॉन बना दिए। अब ठीक है, इनकी क्वांटम संख्या देख लेते हैं। तो ये प्रथम इलेक्ट्रॉन है, ये द्वितीय इलेक्ट्रॉन है। तो पहले प्रथम इलेक्ट्रॉन के लिए देख लेते हैं। तो इसके लिए ये चूंकि पहली कक्षा में इसलिए इसके लिए एन का मान वन आया। कक्ष जो एस कक्षक होते हैं उनके लिए एल की वैल्यू जीरो होती है, तो यहाँ जीरो आ गया। अगर एल जीरो होता है एस कक्षक के लिए एम की वैल्यू मतलब चुंबकीय क्वांटम संख्या की वैल्यू भी कितनी होती है, जीरो होती है। और इसका मुंह ऊपर की तरफ मतलब ऊपर की तरफ डायरेक्शन में, मतलब ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमता है, तो इसके लिए इसका आंसर आएगा एस का प्लस हाफ। तो इस तरह इसका क्वांटम संख्या है one zero zero plus half. अब सेकंड इलेक्ट्रॉन ये वाला है, तो ये भी पहली कक्षा में, तो यहाँ वन आ गया, ये भी एस में है, ये वाला भी एस में है, तो यहाँ पे जीरो आ गया, और ये भी एस में, तो एम की वैल्यू भी जीरो आ गई, लेकिन इसका जो चक्रण है वो अपोजिट डायरेक्शन में मतलब माइनस हाफ में है। इस तरह इनकी तीन क्वांटम संख्या तो सेम है, लेकिन चौथी क्या है, भिन्न है। ठीक है, तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.